एक parallel plate capacitor अपने अंदर कितनी energy store कर सकता है ये डिपेट करता है कि capacitor का capacitance कितना है और उसे कितने volt की battery से connect किया गया है तो मान लेजें कि ये capacitor है इसका capacitor C है और जिस battery से connect किया गया है उसका voltage V है तो इस capacitor के अंदर जो energy store होगी वो होगी half cv square तो ये कैसे store होगी इसी का derivation करेंगी इस video में तो capacitor की plates ये conducting plate है इसके बहुत सारे free electrons है और इस वक्त यहाँ पर कोई charge नहीं है इसका मतलब यहाँ पर potential zero है और इस battery में potential V है इसका मतलब इस potential high है और इस circuit के बीच में एक switch लगा है इस switch को जैसे ही on करेंगे वैसे यहाँ से free electrons यानि plate A से free electron निकल कर battery के positive terminal की तरफ आएगा और battery के negative terminal से निकल कर plate B के उपर जाएगा तो electron का flow plate A से plate B की तरफ हो रहा है और charge हमेशा high potential से low potential की तरफ flow करता है जैसे किसी बरतन में हम पानी भरना शुरू करें तो जैसे जैसे उसमें पानी भरते जाएगे उसका level बढ़ता जाएगा तो पानी का flow हमेशा high level से low level की तरफ होता है अगर किसी बाडी को हम heat दे रहे हैं heat देने से उसका temperature बढ़ रहा है तो heat का flow high temperature से low temperature की तरफ होता है ऐसे ही अगर किसी conductor को हम charge दे रहे हैं तो उस conductor का potential बढ़ रहा है तो charge का flow high potential से low potential की तरह होता है तो इस तरह से battery के positive terminal का potential high है और plate A का potential 0 है तो charge high potential से low potential की तरह flow करना चाहिए लेकिन यहाँ पर electron जो था वो low potential से high potential की तरह flow कर रहा था तो हम ऐसे कह सकते हैं कि positive charge जो है यह high potential से low potential तरह flow करता है तो यहाँ पर positive charge plate B से निकलेगा और इस battery से होता हुआ plate A के उपर आएगा और इस charge को यहाँ से लेके यहाँ तरह transfer करने में यह battery work कर रही है और जो battery work करेगी यही work इस capacitor के अंदर potential energy के form में store होता जाएगा तो जिस समय यह switch को on किया था यहाँ पर कोई charge नहीं था यहाँ कि initial stage में charge 0 था तो यहाँ पर potential भी 0 था अगर potential 0 हो रहा है यहाँ पर charge नहीं है तो यहाँ पर कोई electric field नहीं बन रही है तो electric field भी 0 है अब अगर दूसरा positive charge इस plate के उपर लाएंगे तो यहाँ पर कोई electric field नहीं है तो दूसरा charge यह कोई force experience नहीं करेगा क्योंकि force होता है charge into electric field और electric field 0 है तो इसका मतलब force भी 0 होगा तो charge को यहाँ से यहाँ तक लाने में जब कोई force नहीं लग रहा है कोई opposition नहीं हो रहा है तो यहाँ पर work done भी 0 होगा अब यहाँ पर charge आ गया तो यहाँ पर electric field बनेगी इस electric field के अंदर अगर हम को दूसरा charge भेजेंगे तो यह charge उस charge को repel करेगा यहनि को उसका force लगाएगा Q into E तो बैटरी उससे ज्यादा force लगाएगी तब यह charge A plate को उपर जाएगा तो इस तरह से बैटरी को कुछ काम करना पड़ेगा तो अब जब दूसरा charge यहाँ से जा रहा है तो इसके उपर थोड़ा सा force लगाना पड़ा रहा है बैटरी को थोड़ा सा काम करना पड़ रहा है तो इस तरह से अगर चार्ज यहां के पर बढ़ रहा है तो यहां का पोटेंशल भी बढ़ रहा है और पोटेंशल बढ़ रहा है तो यहां पर इलक्टिक फील्ड भी बढ़ रही है अगर electric field यहां बढ़ रही है तो अब जो दूसरा चार्ज आएगा यहां के उपर उस पर ज्यादा force लगेगा तो force भी बढ़ेगा और इस तरह से battery को ज्यादा काम भी करना पड़ेगा तो work done भी बढ़ेगा अब यहां के पसे अग्र चार्ज भी जहेंगे तो यह दोनों चार्ज मिलकर उसका post करेंगे तो फिर ज्यादा force लग रही होगा और ज्यादा force लग रही होगा तो ज्यादा काम करना पड़ेगा इस तरह से अगर charge बढ़ रहा है तो potential भी बढ़ रहा है, उससे electric feel भी बढ़ रही है, उससे force भी बढ़ रहा है, तो ज्यादा काम करना पदक रहा है, work done भी बढ़ रहा है, अब अगर एक charge और लेकर यहां से आएंगे तो इसके उपर और ज़्यादा फ्र्कूर्स लगेगा क्योंकि यह तीनों charge मिलकर उसका पोस्ट कर रहे होंगे तो जब तीनों charge मिलकर इसको repel करेंगे तो यह battery को ज़्यादा काम करना पड़ेगा तो work done all बढ़ जाएगा charge का flow बंद हो जाएगा तो यहां जितना charge आना था वो आ चुका इससे जादा charge इसके उपर नहीं आएगा तो मालेजिए इसके उपर charge Q आगया तो इस plate के पड़ो प्लस Q चारज आएगा और उतने ही चारज इसके उपर आएगा लेकिन यहाँ पर minus Q चार्ज आएगा तो यह इसकी final stage होगी तो final stage में charge Q हो गया और potential difference यहाँ पर V हो गया अब हमको निकालना है कि इस बैटरी ने इतना charge लाने के लिए कितना काम किया तो work का potential से क्या relation है अपस में यह हमको पता है कि potential होता है work done per unit charge यानि unit charge को infinity से किसी point तक लाने में जो काम करना पड़ता है जो work done होता है वही उस point का potential होता है तो potential is equal to work done per unit charge यानि कि V is equal to W by Q तो work क्या हो जाएगा work हो जाएगा V into Q यानि कि potential into charge तो अब यहाँ पर अगर हम इस charge को इस potential से multiply करें तो क्या यहाँ पर work निकल आएगा ऐसा नहीं हो पाएगा क्योंकि जैसे जैसे यहाँ पर charge बढ़ता जा रहा था वैसे वैसे potential भी बढ़ता जा रहा था तो यह potential यहाँ पर variable है ऐसे समझ लिजे कि जैसे एक block है इसके उपर अगर force लगा रहे हैं उतना ही force यहाँ भी लग रहा है तो पूरे रास्ते में force constant है अगर force change हो रहा होता रास्ते में तो फिर यह work done नहीं लगता इसी तरह से यहाँ के उपर भी potential change हो रहा है जैसे जैसे charge बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे potential बढ़ता जा रहा है तो फिर ये फार्मूला यहां भी नहीं लग सकता तो फिर हम एक intermediate situation कंसिडर करेंगे जिस वक्त यहां plate के बीच का potential V' था तो पहले potential 0 था, 0 से बढ़ते बढ़ते V हो गया तो बीच में कहीं V' मान लिया हमने और उस instant के उपर इसको एक बहुत ही कम charge बहुत ही small amount of charges को दिया DQ DQ charge जो है वो 10 to 0 है, बहुत ही छोटा charge है तो वो charge देने से जो यहां पर potential में change आएगा वो negligible होगा तब यह कहेंगे कि potential में कोई change नहीं आ रहा है potential constant हो गया तब यह फार्मना लग सकता है तो DQ charge देने में जो बहुत ही छोटा work किया गया है very small amount of work वो होगा V dashed into DQ तो total work कितना होगा total work जो होगा इसको integrate कर देंगे और इसकी limit रखेंगे कि charge यहां पर 0 था पहले और charge यहां maximum Q हो गया तो इसकी limit रखेंगे 0 से Q तक इसको integrate करेंगे Q के respect में तो V को Q की respect में तो integrate करनी सकते और यह constant मान रहे हैं तो इसको हम integration से बाहर भी नहीं कर सकते क्योंकि यह इसका function है Q का जैसे जैसे charge बढ़ रहा था वैसे V बढ़ रहा था यह इसको पर depend है तो हम पर V को substitute करना पड़ेगा इस तरह से है कि यहाँ को पर Q आ जाए तो यह तुमको पता है कि capacitance Q upon V' होता है तो V' हो जाएगा Q upon C तो फिर V' को substitute कर देंगे Q upon C से तो यहाँ के Q upon C और C capacitance है capacitor का यह constant quantity है इसको integration से बाहर कर लेंगे तो यह जगा 1 upon C और Q का integration करेंगे तो Q का integration होता है Q square by 2 और इसकी limit होगी 0 से लेके capital letter Q तक तो फिर यहाँ हो जाएगा 1 upon C upper limit यहाँ पर capital Q लिखेंगे minus फिर यहाँ पर lower limit यह जिरो लिखेंगे तो यह हो जाएगा Q square by 2 minus 0 square by 2 का मतलब 0 तो अब यह minus 0 को हटा जते हैं यहाँ से अब यह जो work done निकला है यही work done यहाँ पर potential energy के form में store हुआ है तो यहाँ लिख सकते हैं potential energy U और यह हो जाएगा Q square upon 2C अब हम C की जगा के पर यह लगा सकते है Q upon V तो C की जगा लिख सकते है Q upon V तो यहाँ से 1Q 1 square के Q से cancel हो जाएगा तो यहाँ हो जाएगा potential energy half QV इसी तरह से हम Q की भी change कर सकते हैं Q की जगा लिख सकते हैं C into V तो यहाँ लिख देंगे C V तो C square V square upon 2C इसमें से 1C इस square के C से cancel हो जाएगा तो यहाँ बचेगा half C V square तो यही derivation करना था half C V square